हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई video में। आज हम जानेंगे कि मां की कौन सी गलतियों के कारण पेट में बच्चे को नुकसान हो सकता है। वैसे तो हर प्रेग्नेंट महिला चाहती है कि उसके गर्भ में पल रहा शिशु स्वस्थ हो और गर्भ में शिशु के विकास में किसी की भी तरह की कमी ना आए, और इसके लिए जरूरी होता है कि प्रेग्नेंट महिला अपना अच्छे से ध्यान रखे, भरपूर पोषक तत्वों का सेवन करे, छोटी-छोटी गलतियों से बचे, किसी भी तरह की लापरवाही ना करे, क्योंकि शिशु को पोषण अपनी माँ यानी प्रेग्नेंट महिला के द्वारा ही मिलता है। ऐसे में महिला द्वारा की गई लापरवाही का असर गर्भ में पल रहे शिशु पर पड़ता है और कई शिशु जन्म से ही विकलांग हो सकते हैं। तो लीजिए, आज मैं प्रेग्नेंट महिलाओं को बताने जा रही हूँ कि महिला को कौन-कौन सी गलतियां pregnancy के दौरान नहीं करनी चाहिए जिससे गर्भ में पल रहा शिशु विकलांग न हो। तो दोस्तों, प्रदूषण का बुरा प्रभाव पड़ने के कारण भी गर्भ में पल रहे शिशु की सुनने की क्षमता पर असर पड़ता है और जब शिशु कुछ नहीं सुन पाता है तो इसके कारण उसके बोलने पर भी असर पड़ता है। इसका कारण है ध्वनि प्रदूषण, जिसके कारण आपके गर्भ में पल रहा शिशु गूंगा और बहरा हो सकता है। इसके अलावा प्रेग्नेंट महिला अगर भीड़ भाड़ या शोरगुल वाली जगह पर ज़्यादा रहती है तो इसके कारण वायरल इन्फेक्शन होने का भी खतरा रहता है, जो कि बेबी को शारीरिक रूप से प्रभावित कर सकता है और इसके कारण भी शिशु के विकलांग होने के साथ साथ सुनने और बोलने की क्षमता पर भी बुरा असर पड़ सकता है। साथ ही प्रेग्नेंट महिला और गर्भ में पल रहे शिशु दोनों के लिए ही बॉडी में अच्छी मात्रा में खून का होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए अगर आप बेबी प्लान करती हैं तो आपको तीन महीने पहले से ही फॉलिक एसिड का सेवन स्टार्ट कर देना चाहिए और अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो भी आपको ऐसे पदार्थों का सेवन करना चाहिए जिसमें आयरन भरपूर हो, ताकि बेबी के गर्भ में हो रहे विकास में किसी भी तरह की कोई कमी ना आए। और अगर महिला के शरीर में खून की कमी हो जाती है तो इसके कारण बेबी के शारीरिक विकास में कमी हो जाती है, इसके कारण बेबी विकलांग हो सकता है। इसके अलावा pregnancy में महिला की जीभ के स्वाद का बदल जाना आम बात होती है, लेकिन ऐसे में भी महिला को जंक फूड का सेवन नहीं करना चाहिए, ना ही रोड पर लगे चाट पकौड़े जैसी चीज़ों का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इनके कारण हानिकारक बैक्टीरिया आपकी बॉडी में प्रवेश कर सकते हैं, जिसके कारण बेबी के विकास में कमी आ सकती है। साथ ही इनमें पोषक तत्व भी नहीं होते हैं, जबकि प्रेग्नेंट होने के दौरान प्रेग्नेंट महिला को भरपूर मात्रा में पोषक तत्वों का सेवन करने की सलाह दी जाती है। साथ ही pregnancy के दौरान स्ट्रेस बहुत ही नुकसानदायक होता है। इसके कारण न केवल प्रेग्नेंट महिला बुरी तरह प्रभावित होती है, बल्कि गर्भ में पल रहे बेबी के लिए भी शारीरिक और मानसिक विकास में कमी आ जाती है। इसलिए महिला को बेबी के बेहतर शारीरिक और मानसिक विकास के लिए जितना हो सके pregnancy के दौरान स्ट्रेस लेने से बचना चाहिए, खुश रहने की कोशिश करनी चाहिए।
इसके अलावा कोल्ड ड्रिंक, डिब्बा बंद जूस या रोड पर मिलने वाले जूस का सेवन भी प्रेग्नेंट महिला के लिए नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि इसके कारण हानिकारक बैक्टीरिया आपकी बॉडी में पहुंच जाते हैं। साथ ही इनमें तरह-तरह के प्रिजर्वेटिव भी होते हैं जो बेबी के विकास को धीमा कर सकते हैं और इसके कारण भी बेबी को विकलांगता हो सकती है। ऐसे में प्रेग्नेंट महिला को घर में निकले हुए ताजे जूसों का ही सेवन करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये है कुछ ऐसे कारण जिसकी वजह से गर्भ में पल रहे शिशु के विकलांग होने की समस्या होती है। ऐसे में हर प्रेग्नेंट महिलाओं को इन बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए और pregnancy के दौरान बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी चाहिए। साथ ही साथ अपने खान पान का बेहतर तरीके से ध्यान रखना चाहिए ताकि प्रेग्नेंट महिला और उसके गर्भ में पल रहे बेबी दोनों को ही हेल्दी रहने में हेल्प मिल सके। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी ये video पसंद आई होगी। तो हमारी इस video को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस video को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। हमारी और भी इंफॉर्मेटिव videos देखने के लिए हमारे इस channel को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आपके पास कोई सवाल है तो हमसे ज़रूर पूछें। हम video लाइव होने के एक घंटे के अंदर आए सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए मिलते हैं आपसे अगली video में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।